दो दिन पहले जब ये न्यूज आई थी कि रिया चक्रवर्ती iifa awards में शामिल होने जा रही है, इनके वकीलों की तरफ से दलीलें दी गई थी कि रिया चक्रवर्ती अपने बूढ़े माँ बाप का खर्च उठा नहीं पा रही है, इसलिए iifa awards आएगी, ढेर सारा पैसा कमाएगी, इंडिया आएगी तो अपने माँ बाप को महंगे महंगे घर में रखेगी, दो होटल वीटल घुमाएगी, ऐसी बातें करने और देखने और सुनने को मिल रही थी। लेकिन अभी इस केस में ऐसा हो गया है कि रिया चक्रवर्ती की वाट लग गई है। बोले तो रिया चक्रवर्ती ने सब जगह से सेटिंग वगैरह कर लिया था, लेकिन रिया चक्रवर्ती का एक लुकआउट नोटिस बिहार की तरफ से आया था बापू, तो रिया चक्रवर्ती ने उधर को ध्यान ही नहीं दिया, तो रिया चक्रवर्ती की तो लग गई। तो बिहार वालों ने बोल दिया कि भाई अपने पास से तो कुछ क्लियर किए ही नहीं है, ये मुंबई की तरफ से सब क्लियर किए है, तो उधर से तो जा सकती है, लेकिन अपने पास से भी सब कुछ क्लियर होना मांगता है। तो रिया चक्रवर्ती के वकील ने बोला देखो बापू, रिया तो इस बार जा नहीं पाएगी, तो अपन लोग एक काम करते हैं, फिर से ये झोलझाल करते हैं और बिहार वाला मामला भी क्लियर करते हैं, क्योंकि रिया को ना आईफा में जाकर अबू धाबी से फिर लंदन, दुबई, अमेरिका, पता नहीं किधर किधर उसको घूमने को मांगता था। तो ये जो लफड़ा हो गया रिया के साथ ना, ये जो पंगा हुआ ना उसके साथ, ये बहुत कुछ लोचा हो गया उसके साथ। तो रिया अभी किधर को जा नहीं सकती है, घूम नहीं सकती है, तो रिया के तो बारह बज गए हैं। तो ये जो रिया के वकील है ये फिर से केस वगैरह डालेंगे भाई, जज को फिर से बुलाएंगे कि यार देखो गरीब बच्ची को विदेश जाने को मांगता था, लेकिन ये लोग ने फिर से झोलझाल कर डाला, तो रिया बेचारी नहीं जा पा रही है। तो सुशांत के फैंस अभी थोड़े बहुत खुश हो गए हैं, है कि नहीं? बड़ा अजीब लग रहा है मुझे इस तरह का <laughs> लैंग्वेज में बात करते हुए न्यूज़ बनाना। क्या करें, हमारे देश का कानून भी ऐसा ही हो गया है, किसी को कुछ समझ में नहीं आता है, सर के ऊपर से जाता है, कभी सर के नीचे से जाता है, पैरों के नीचे से जाता है। हमारे देश का कानून आम जनता को समझ में नहीं आ रहा है। जो गुनाहगार रहेगा उसको छोड़ने का और बाकी लोगों को मस्त में सजा देने का, मिडिल क्लास हो, गरीब आदमी हो, उसको जेल में बिठा के रखने का, जेल की सूखी रोटी खिलाने का, बाकी जो गांजा फूकते हैं और चरस अफीम लेते हैं उनको मस्त में विदेश जाने का परमिशन देने का, ये अपने देश का कानून हो गया है।